वीडियो में हम बात करने वाले हैं PS W versus B H W, Perth Scorcher women's versus Brisbane Heat women's, Australia women's T twenty Big Bash League का ये जो है Challenger Match होने वाला है। इसके बाद जो है डायरेक्टली फाइनल खेले जाएगा। फाइनल में जो है एडिलेड स्ट्राइकर की टीम ऑलरेडी पहुंच चुकी है। यहाँ पर जो भी टीम विन करेगी ना वो डायरेक्ट जो है बिग बैश लीग के फाइनल में जो है जाएगी। वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरा स्टैट्स जो है समझ में आएगा, कौन सी टीम अच्छी है, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, सभी कुछ आपको बताऊँगा और ड्रीम इलेवन की टीम भी बनाएंगे। डायरेक्टली हम मैच के बारे में बात करते हैं। Perth Scorcher versus Brisbane Heat match जो है चैलेंजर का है। W C A ground Perth के Venue पे दोपहर में दो बज के दस मिनट पे जो है मैच स्टार्ट होगा। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, लो स्कोरिंग जो है Venue रहता है, बॉलिंग को जो है अच्छा सपोर्ट करती है, विकेट्स जो है ज़्यादा हमें गिरते हुए देखे गए हैं। यहाँ पर लास्ट मैच भी अगर आप देखोगे ना, टोटल जो है सत्रह मैच जो है इस विकेट में गिरे थे लास्ट मैच में। एक सौ तीस रन एवरेज स्कोर है। जो भी टीम यहाँ पर टॉस विन करेगी वो जो है मेरे हिसाब से बैट फर्स्ट करना जो है प्रेफर करेगी। और गाइज यहाँ पर मान के चलना कि भाई जो है रन इस मैच में जो है बन सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ही टीम जो है काफ़ी अच्छी है। वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिए, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी। तो जो लोग भी वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक मेरे भाई जरूर से आप किया करें। Venue स्टैट्स की बात करें, इस Venue पे टोटल जो है पैंतीस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं। चौदह बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, इक्कीस बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखोगे वन थर्टी फाइव का है, हाईएस्ट स्कोर देखोगे वन नाइन्टी नाइन का है, लोवेस्ट स्कोर नाइन्टी फोर रन का है। पैंतीस मैचेस में क्या हुआ है, बाईस बार एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में नौ बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में दो बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से ऊपर भी जो है दो बार यहाँ पर स्कोर बना है। Venue पर जो लास्ट मैच खेला गया था ना, अट्ठाईस November को मैच खेला गया था। यहाँ पर देख सकते हो ब्रिस्बेन हीट की ही टीम ने खेला था, जो कि एलिमिनेटर मैच था, और ये मैच जो है विन करके ये चैलेंजर में पहुंची है। चौवालीस रन से जो है इन्होंने विन किया था। Perth स्कॉचर की यहाँ पर कंडीशन थोड़ी सी अलग है। लास्ट के दो मैचेस अगर आप देखोगे Perth स्कॉचर ने यहाँ पर खेले हुए हैं और उन्होंने लॉस किया है, जबकि उसके पहले एक मैच इन्होंने खेला था तीन November को, जो कि इन्होंने जो है छः विकेट से विन किया था। Perth स्कॉचर की टीम जब खेलती है डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो भाई अच्छा खासा स्कोर जो है आपको देखने के लिए मिलता है। विकेट्स अगर आप देखोगे विकेट्स गिरते हैं, सत्रह विकेट गिरी है, यहाँ पर पंद्रह विकेट गिरी है, यहाँ पर ग्यारह विकेट गिरी है, तेरह विकेट गिरी है और यहाँ पर जो है दस विकेट गिरी है। विकेट्स गिरते हैं, बारह तेरह विकेट मान के चलना नॉर्मली तो गिरने ही वाले हैं। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की अगर हम बात करें, टोटल उन्नीस टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं Perth स्कॉचर और ब्रिस्बेन हीट वोमेन्स के बीच में। आठ बार Perth स्कॉचर वोमेन्स ने विन किया है और ग्यारह बार ब्रिस्बेन हीट वोमेन्स की टीम ने विन किया है। इनके बीच में लास्ट अगर आप हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स देखोगे ना, इस सीजन दो मैचेस हुए थे, एक नौ November को खेला गया था, एक बाईस जो है अक्टूबर को खेला गया था। एक मैच जो है Perth स्कॉचर की टीम ने विन किया था, उनतालीस रन से जो है मैच विन किया था, वन नाइन्टी टू जो है मार दिए थे तीन विकेट के नुकसान पे। उसके पहले ब्रिस्बेन हीट ने जो है दो सौ उनतीस रन मार दिए थे। यहाँ पर ब्रिस्बेन हीट की टीम ने भी जो है पचास रन से जो है मैच विन किया था। यानी कि दोनों ही टीम इस सीजन इक्वल रही है। एक मैच Perth स्कॉचर की टीम ने विन किया है, एक मैच ब्रिस्बेन हीट की टीम ने विन किया है।
लास्ट ईयर भी अगर आप देखोगे 2022 में भी दो मैचेस हुए थे, ब्रिस्बेन हीट की टीम ने एक मैच विन किया था, एक मैच जो है स्कॉचर्स की टीम ने जो है विन किया था। दोनों ही टीम की वैसे अगर रिसेंट फॉर्म की बात की जाए, यहाँ पर अगर आप देखोगे Perth स्कॉचर की जो टीम है ना, अपना लास्ट के जो है तीन मैचेस हार के आ रही है, जबकि ब्रिस्बेन हीट का अगर आप देखोगे अपने लास्ट के जो है तीन मैचेस जो है ये विन करके आ रही है। सारे मैचेस जो इनफैक्ट अगर लास्ट के दो मैचेस जो है विन करके आ रही है, ये वाला जो है इग्नोर कर देना इसको। यहाँ पर जो है आपको सही चीज़ें जो है देखने के लिए मिल जाएंगी। लास्ट के दो मैचेस जो है विन करके आ रही है, उसके पहले तीन मैचेस जो है हार के आ रही है। तो ब्रिस्बेन हीट वुमेन्स और Perth स्कॉचर वुमेन्स के लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल्स भी हमने दे रखी है। अब हम प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। Perth स्कॉचर वुमेन्स की सबसे पहले प्लेइंग इलेवन देखते हैं। लॉरेन विलफील्ड के साथ में बेथ मूनी आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे सी पिपारो हैं, उसके बाद नेट स्केवर ब्रंट है, मैडी डार्क है, सोफी डिवाइन है, अलाना किंग है, एमी एडगर है, उसके बाद सी एनिसवर्थ है, टी पिस्चल है और एल मिल्स है। ये Perth स्कॉचर वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल में अगर आप देखोगे बेथ मूनी आपको लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए नजर आएंगी, बाकी यहाँ पर मोस्टली आपको राइट हैंडेड जो है बैटर मिलने वाली हैं। ब्रिस्बेन हीट वुमेन्स की बात करी जाए, ग्रेस हैरिस के साथ में रेडमाइने आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे अमीलिया कह रहे हैं, उसके बाद मेगन दुप्रीज है, लॉरा हैरिस है, चार्ली नॉट है, जेस जोनासन है, बी हीट है, जॉर्जिया वॉल है, निकोला हैंकॉक है और काउंट्री सिप्पल है। ये ब्रिस्बेन हीट वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल इनके भी हमने लिखे हुए हैं। जॉर्जिया रेडमाइने आपको लेफ्ट हैंडेड बैट करते हुए यहाँ पर दिखाई देंगी। तो Perth स्कॉचर वुमेन्स की जो है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन और ब्रिस्बेन हीट वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन देखने का आपको मिल जाती है। प्लेयर की परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए, लॉरेन विलफील्ड लास्ट मैच खेली थी, आठ रन किए, उसके पहले उनतीस, सत्ताईस, चौदह किए हुए हैं। हेड टू हेड में छः मैचेस में बत्तीस का एवरेज है और वेन्यू पे अगर आप देखोगे तो भाई तैंतीस का एवरेज है। बेथ मूनी लास्ट मैच में एक रन पे आउट हुई, उसके पहले तीन रन पे, लेकिन इस सीजन काफ़ी बड़ी बड़ी भी जो है इनिंग्स इन्होंने खेली है। हेड टू हेड में बत्तीस का एवरेज है। पिपारो पिपारो कुछ खास ऑप्शन नहीं है, ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना, अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती है। नेट स्केवर ब्रंट जो है अच्छी बात यह है कि ये बॉलिंग करा रही हैं। इसके पहले वाले मैच में भी जो है एक विकेट मिला, लास्ट मैच में भी जो है एक विकेट मिला। हेड टू हेड के नौ मैचेस में सात विकेट है, वेन्यू पर बारह मैचेस में पाँच विकेट है। सोफी डिवाइन की बात की जाए, सोफी डिवाइन अगर आप देखोगे लास्ट मैच में भाई तीन विकेट लेकर आई, मतलब जबकि उसके पहले वाले मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी और उसके पहले जीरो विकेट था, उसके पहले वाले मैच में भी बॉलिंग नहीं कराई। तो कब बॉलिंग कराएंगी ये कंफर्म नहीं है, लेकिन जिस दिन बॉलिंग कराती हैं डेफिनेटली आप देख सकते हो कि विकेट्स जो है लेके जाती हैं और रन भी जो है ये प्लेयर करती है। One of the best player मेरे हिसाब से है और डेफिनेटली आप इनको साथ में जो है सी बी सी भी जो है जा सकते हो। बहुत ही शानदार जो है ऑप्शन ये रहने वाली हैं। लास्ट मैच की जो है Perth स्कॉचर की बॉलिंग देखते हैं। तीन विकेट सोफी डिवाइन को मिला, एक विकेट नेट स्केवर ब्रंट को मिला और एक विकेट अलाना किंग को मिला। ये लास्ट मैच की इनकी बॉलिंग डिटेल्स है।
किसने कितने ओवर डाले थे वो भी हमने लिखे हुए हैं, या आप यहाँ पर वो भी देख सकते हैं। ब्रिस्बेन हीट वुमेन्स की बात की जाए, ग्रेस हैरिस अगर आप देखोगे बॉलिंग करा रही हैं, लेकिन मैच में जो है इनको विकेट नहीं मिल रहे हैं। स्पिनर हैं, ध्यान रखिएगा, विकेट्स जो है लेस मिलते हैं और जो है ज़्यादा ओवर कराती हुई आपको नहीं दिखाई देंगी, लेकिन आपको बल्ले से जो है स्कोर करती हुई दिखाई देंगी। इनके साथ ही साथ रेडमाइने भी अगर आप देखोगे बाईस रन, इक्कीस रन, बाईस रन, सत्तर रन, तो थोड़ा बहुत जो है बैट ज़रूर से चला रही हैं। अमीलिया केर ने लास्ट मैच में जो है अड़तालीस रन किए, प्लस एक विकेट भी इनको मिला। मेगन दुप्रीज अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती है, ये वाली इनिंग्स आप याद रख सकते हो इनकी, ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना। और उसके बाद जो है बात करूँ चार्ली नॉट की, लास्ट मैच में विकेट लेस रही, लेकिन ये जो है विकेट टेकिंग ऑप्शन है, विकेट्स निकालती है। इस सीजन जो है अगर आप देखोगे मोस्टली मैचेस में इनको जो है विकेट्स नहीं मिले हैं। जेस जोनासन लास्ट मैच में एक विकेट इनको भी मिला, उसके पहले वाले मैच में चार विकेट लेकर गई। हेड टू हेड के उन्नीस मैचेस में चौबीस विकेट है, तो ठीक ठाक जो है आप रिकॉर्ड इनके बोल सकते हो। ये लास्ट मैच की जो है ब्रिस्बेन हीट की बॉलिंग डिटेल्स है। तीन विकेट काउंटी सिप्पल को मिला, इनको लास्ट ओवर में जो है विकेट्स मिले थे। निकोला हैंकॉक ने दो विकेट निकाले और चार ओवर में मात्र सोलह रन दिया था। एक विकेट जेस जोनासन, एक विकेट अमीलिया कैर को मिला था। बाकी गोर्जिया वोल से जो है तीन ओवर डलवाए गए और ग्रेस हैरिस से एक ओवर और चार्ली नोट से दो ओवर। चार्ली नोट से जो है आप ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेड जो है कर सकते हो और जी वॉल के ओवर जो है कट सकते हैं। टॉप पिक्स की बात करें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी? Beth Mooney, Sophie Devine, Amelia Kerr, Grace Harris, Jess Jonassen, Nat Sciver Brunt, Amy Edgar और मेगन दुप्रीज। ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। स्मॉल लीग की टीम में इन प्लेयर को जो है आपको जगह देनी चाहिए। अच्छी प्लेयर्स हैं, मोस्टली लोग लेके आ रहे हैं, आप भी अपनी टीम में इनको जरूर से रखना। स्मॉल लीग में सीबीसी आप जा रहे हो, Beth Mooney, Sophie Devine, Amelia Kerr और ग्रेस हैरिस, इन चार पे आपकी नज़र बनी रहनी चाहिए। आप यहाँ पे ग्रेस हैरिस को या फिर बेथ मूनी को इग्नोर करके नेट स्किवर ब्रंट को भी जो है सीबीसी कर सकते हो, वो भी अच्छी ऑप्शन है, बॉलिंग करा रही है, ये एक एडवांटेज उनके साथ में है। ग्रैंड लीग में जा रहे हो तो ग्रैंड लीग में यार Jess Jonassen, Nat Sciver Brunt, Amy Edgar और साथ ही साथ मेगन दुप्रीज को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ये चार मैंने आपको ग्रैंड लीग की ऑप्शंस दी है और ये चार मैंने आपको स्मॉल लीग की ऑप्शंस दी है, आप इनमें जो है फोकस कर सकते हो। यहाँ पर हमने जो है Perth स्कॉचर वुमेन्स की पूरी full score detail, Brisbane Heat women's की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो आप इनकी जो है स्कोर डिटेल भी यहाँ पर देख सकते हैं। अब सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है मेरे भाई टेलीग्राम का चैनल। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने Telegram Channel की लिंक डाल रखी है, आप ज़रूर से टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको जो है टॉस की information, playing eleven, dream eleven team सभी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं, तो आप टेलीग्राम का चैनल मेरे भाई ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ड्रीम इलेवन पे चलते हैं, जहाँ पे अपनी थ्री मेंबर और फोर मेंबर की टीम जो है रेडी करते हैं। गाइज एक चीज़ मैं आपको पहले से ही बोल दूंगा कि यहाँ पर जो है मैं big bash, women's Big Bash में मेरी टीम बिल्कुल ही अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है, तो प्लीज़ आप लोग जो है अपना कैप्टन वाइस कैप्टन या फिर अपनी टीम के साथ में जा सकते हैं। मात्र डेमो के तौर पे मेरी टीम आप जो है यहाँ पर देख लीजिए।
बेथ मुनी है, रेडमाइने है, दोनों जो है ओपन करती हैं, अपनी टीम में मैं रखूंगा। मैंने ग्रेस हैरिस को भी रखा है। लॉरेन मिलफील्ड अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकती है। सेम यहाँ पर मेगन दुप्रीज का भी है, तो इनको अपनी टीम में आप रख सकते हो। मैं अब मेरे पास जगह नहीं है, मैं नहीं रख पाया हूँ। जेस जोनासन को लिया है, नेट स्केवर ब्रंट को लिया है, सोफी डिवाइन को लिया है, अमेलिया कैर को लिया है, एमी एडगर को लिया है, चार्ली नोट को अपनी टीम में लिया है। गोर्जिया वॉल ने लास्ट मैच में भाई तीन ओवर डाले थे, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर निकोला हैंकॉक हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर जो है अलाना किंग को लिया है। काउंटी सिपल जो है डेथ में गेंदबाजी कर रही हैं, ध्यान रखिएगा, बढ़िया ऑप्शन ये भी रहने वाली हैं और सी एनिसवर्थ भी जो है बढ़िया ऑप्शन रहने वाली हैं। दूसरी यहाँ पर कुछ खास ऑप्शन मुझे नहीं लग रही। सीवीसी की बात करें, नो डाउट यहाँ पर मेरी जो कैप्टन रहने वाली हैं वो रहेंगी सोफी डिवाइन और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूँ, मैं नेट स्केवर ब्रंट के साथ में जा रहा हूँ। आप यहाँ पे अमेलिया कैर को भी जो है अपनी टीम में जो है सीवीसी कर सकते हो, वो भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली हैं। टीम प्रीव्यू में देखोगे ना, पाँच प्लेयर मैंने Perth स्कॉचर के लिए हैं और छः प्लेयर मैंने जो है ब्रिस्बेन हीट के लिए हैं। बेथ मूनी हमारी टीम में, गोर्जिया रेडमाइने हैं, ग्रेस हैरिस है, जेस जोनासन है, नेट स्केवर ब्रंट है, सोफी डिवाइन है, अमेलिया कैर है, चार्ली नोट है, एमी एडगर है और साथ ही साथ अलाना किंग और निकोला हैंकॉक है। काउंटी सिपल को अपनी टीम में आप ले सकते हो, किसकी जगह पे, चार्ली नॉट की जगह पे आप अपनी टीम में या फिर एमी एडगर की जगह पे अपनी टीम में रख सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन आपको फिर से बता दूं कि आप अमेलिया कैर के साथ में भी जो है सीवीसी जा सकते हो, लेकिन मुझे लग रहा है Perth स्कॉचर की टीम जो है इस सीजन और ये मैच जो है विन करने वाली है ये मैच, तो मैंने Perth स्कॉचर के जो है प्लेयर्स को यहाँ पर सीवीसी किया है। I hope video जो है आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो आपने लाइक कर दिया होगा। दोस्त अगर चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन आएगा उसे ज़रूर से प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।